नमस्कार, DNP India में आपका स्वागत। मैं हूं आपके साथ राहुल चौधरी। आज बात करेंगे Congress के पूर्व नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम की। Congress के प्रवक्ता और प्रमुख नेता रहे आचार्य प्रमोद कृष्णम को पार्टी ने छह साल के लिए निष्कासित कर दिया है। Congress के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल ने एक आधिकारिक बयान में कहा कि पार्टी के खिलाफ अनुशासनहीनता और बार-बार दिए गए बयानों की शिकायतों के मद्देनजर Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रमोद कृष्णम को तत्काल प्रभाव से छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित करने के उत्तर प्रदेश Congress समिति के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि पार्टी का यह निर्णय आचार्य प्रमोद कृष्णम द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने और उन्हें 19 फरवरी को उत्तर प्रदेश के संभल में श्री कल्कि धाम की आधारशिला रखने के लिए आमंत्रित करने के कुछ दिनों बाद लिया गया है। पिछले कुछ दिनों से आचार्य प्रमोद कृष्णम पीएम मोदी की खूब तारीफ कर रहे थे। उन्होंने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में Congress के शीर्ष नेताओं के न जाने पर भी सवाल उठाए थे। आचार्य ने 22 जनवरी को उत्तर प्रदेश के अयोध्या में आयोजित राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह में भी भाग लिया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को श्रेय देते हुए राम मंदिर के उद्घाटन की सराहना की थी। उन्होंने इसके बाद पीएम मोदी से निजी मुलाकात भी की थी। मुलाकात में कल्कि धाम शिलान्यास समारोह का न्योता भी दिया था। पीएम मोदी ने न्योते को स्वीकारते हुए आचार्य प्रमोद का आभार व्यक्त किया था। इस पर आचार्य ने पीएम का धन्यवाद भी स्वीकार किया था। वो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ कर रहे थे। आचार्य प्रमोद कृष्णम का जन्म 4 जनवरी 1965 को बिहार के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उन्होंने उत्तर प्रदेश के संभल में आकर श्री कल्कि फाउंडेशन की स्थापना की। वो कल्कि धाम के पीठाधीश्वर भी हैं। कहा जाता है कि वो पार्टी से तीन दशक से ज्यादा समय से जुड़े हुए हैं। उन्होंने 2014 में उत्तर प्रदेश के संभल से लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन वो हार गए। 2019 में लखनऊ से उन्होंने फिर चुनाव लड़ा, लेकिन यहां पर भी उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। कृष्णम पहले Congress की उत्तर प्रदेश सलाहकार परिषद का हिस्सा थे, जिसका गठन पार्टी के लिए यूपी प्रभारी के रूप में प्रियंका गांधी वाड्रा की सहायता के लिए किया गया था। प्रमोद कृष्णम को अक्सर टीवी डिबेट्स में देखा जाता रहा है। वो Congress पार्टी का पक्ष रखते हुए नजर आते थे। हालांकि पिछले कुछ महीनों में वो Congress के खिलाफ बयानबाजी करने लगे थे, जिसके बाद पार्टी ने उन पर यह कार्रवाई की है। Congress की इस कार्रवाई पर प्रमोद कृष्णम का जवाब भी आया। पहले उन्होंने एक्स पर Congress को जवाब देते हुए लिखा कि राम और राष्ट्र पर कोई समझौता नहीं हो सकता। पूर्व Congress नेता ने अपने पोस्ट में राहुल गांधी को टैग भी किया था। वहीं Congress से निकाले जाने के बाद मीडिया से बात करते हुए प्रमोद कृष्णम ने राजीव गांधी को दिए वचन को लेकर बात की। उन्होंने जीवन भर प्रधानमंत्री मोदी के साथ खड़े होने की बात भी कही। प्रमोद कृष्णम ने कहा कि मैंने 16-17 साल की उम्र में राजीव गांधी को दिया हुआ वचन आज तक निभाया है। आज इस उम्र में एक बार फिर से संकल्प ले रहा हूं कि मैं आजीवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा रहूंगा।
तो आचार्य प्रमोद कृष्णम ने जीवन भर पीएम मोदी के साथ रहने का ऐलान कर दिया है। अब सियासी गलियारों में चर्चा है कि आचार्य जी पहले ही बीजेपी के साथ जाने का मन बना चुके थे और Congress ने उनका काम आसान कर दिया है। तो अभी के लिए इतना ही, खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहिए DNP INDIA. नमस्कार।